फरूखबाद में होली पर रंग डालने के विवाद को लेकर दबंगों ने ग्रामीड की लाठी डंडों से पीट-पीट कर हत्या ग्रामीड गया था अपने खेत देखने देर रात तक बापस न आने पर परीजनों ने मिलाया फोन फोन नंबर उठने पर परीजनों को अनहोनी की हुई आसंका मृतक के परीजन ग्रामीडों के साथ खेत में पहुंचे खेत में लाठी डंडों से लैस आरोपियों को भागते देखा ग्रामीडों की मदद से एक आरोपी को परीजनों ने दोड़ा कर पकड़ा जहांकिया में मिला ग्रामीड का शब आक्रोशित ग्रामीडों ने पकड़े आरोपी की जमकर की पिटाई सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची आरोपी को हिरासत में लेकर घायल अबस्था में CHC भेजा मिरतक ग्रामीड के परिजनों से पुलिस पूस्ताज करने में जुटी है कोतवाली मौहमदाबाद छेत्र के नकटपुर गाउं की घटना थाना मौहमदाबाद छेत्र में गाउं नकटपुर में सत्यपाल पुत्र राजा राम जिसकी उम्र 48 वर्स है उसकी डेड बॉड़ी यहाँ पे जाडियों के बीच में मिली है और जैसा कि उनके परिवाजनों का बताना है और गाउंवालों का बताना है कि यह व्यक्ति शाम से मिलने रहा था लोग उसको खोजने के लिए आये थे तब यहीं के पास से एक व्यक्ति भागता वह दिखा और भागता वह दिखने पर उनको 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 थोड़ी पिटाई भी की है वो सराप के नसे में है अभी उसे CHC में दाखिल कर दिया गया है और पूरे घटना करम की जांच की जा रही है और जैसा बताया जा रहा है गामालों के द्वारा कि वो इस हत्या में सामिल है और पूरी घटना की पलिस जांच कर रही है जो भी बार बार बार